नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको arthritis की समस्या से राहत पाने के लिए एक बहुत ही प्रभावशाली घरेलू नुस्खों के बारे में बताने वाले हैं। दोस्तों, arthritis जो होता है वो जोड़ों की सूजन होती है। arthritis यानी कि गठिया आज की बदलती जीवन शैली में मोटापा, गलत खान पान आदि वजह से ये ये रोग अब केवल बुज़ुर्गों तक ही सीमित नहीं रह गया है, बल्कि युवा भी इसका शिकार होते जा रहे हैं। arthritis का सबसे अधिक प्रभाव घुटनों में और उसके बाद कूल्हे की हड्डियों में दिखाई देता है। बहुत लोग समय समय पर अपने बदन में दर्द और अकड़न भी इसमें महसूस करते हैं। कभी-कभी तो उनके हाथों, कंधों और घुटनों में भी सूजन और दर्द आ जाता है और उन्हें हाथ हिलाने में भी बहुत ही तकलीफ़ होने लगती है। लेकिन दोस्तों, आज मैं आपके लिए इस समस्या से निपटने के लिए एक बहुत ही प्रभावशाली घरेलू नुस्खा लाई हूँ, जिसे आप आसानी से घर पर तैयार कर सकते हैं। इसे जानने से पहले सबसे पहले तो एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें, ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। दोस्तों, आज मैं आपको गठिया के लिए एक बहुत ही प्रभावशाली घरेलू तेल के बारे में बताने वाली हूँ, जो गठिया और जोड़ों के दर्द को काफ़ी हद तक कम करने में आपकी मदद कर सकता है। इसके लिए दोस्तों, एक पैन में सरसों के तेल की करीब 10 से 12 चम्मच डाल दीजिए। फिर इसे थोड़ा गर्म करने के बाद इसमें 4 से 5 लहसुन की कलियाँ, करीब एक बड़ा चम्मच अजवाइन, 5 से 6 लौंग और 4 से 5 काली मिर्च भी डाल दीजिए। अब इस तेल को हल्की आंच पर तब तक पकाएं जब तक कि इसमें से धुआं ना निकले। जब यह मिश्रण अच्छी तरह से पक जाए तो गैस को बंद कर दीजिए और जब ये मिश्रण ठंडा हो जाए दोस्तों, तो आप इसे रोज़ाना सुबह शाम 10 मिनट तक इस तेल से मसाज कीजिए, मालिश कीजिए। यकीन मानिए दोस्तों, यह वाकई में बहुत ही फ़ायदेमंद घरेलू नुस्खा है। इससे आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा, इसलिए इसे घर पर ज़रूर बनाकर देखिए, ज़रूर ट्राई करके देखिए। इसके अलावा दोस्तों, जिन लोगों को भी गठिया arthritis की समस्या है, उनको गरिष्ठ, बासी, बहुत ज़्यादा ऑयली चीज़ें या फिर स्टोर चीज़ें, फ्रोज़न सब्जियां, जंक फूड, शराब, कटहल, इन सब के चीज़ों से परहेज करना चाहिए। और इसके अलावा गठिया रोग में खटाई वाली चीज़ें जैसे कि अमचूर, इमली, अचार, इन सब का सेवन भी मत कीजिए।
आप चाहें तो फलों में और सब्जियों में बथुआ, मेथी, सरसों का साग, लौकी, पत्ता गोभी, अदरक, लहसुन, अजमोद, आलू, गाजर, इनका सेवन कर सकते हैं। इसके अलावा आप चेरी, मशरूम, ओट्स, चौलाई, संतरा, हरी पत्तेदार सब्जियाँ, अंकुरित गेहूँ, सूरजमुखी के बीज, इन सब का सेवन भी कर सकते हैं। वहीं दोस्तों, डेयरी पदार्थ जैसे कि दूध और पनीर, दही, इन सब का हो सके तो कम मात्रा में ही सेवन कीजिए। आप कैल्शियम की आपूर्ति के लिए फलों और सब्जियों का सेवन कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।